परामादर निये प्रदान मंत्री जी और सात्यों शेहरी नियोजन रिकास और सच्चता की इस पोस्ट बजट वेबिनार में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ मानिये प्रदानमंत्री जी आज की वेबिनार में हमने बजट के अनॉंस्मेंट से चार ब्रेकाउट सेशन का आयोजिन किया है पहला अर्बन प्लानिंग जिसमें 15,000 करोड का इंटरेस्ट फ्री लोन जो स्टेट्स को दिया जा रहा है ताकि वो अर्बन प्लानिंग रिफॉर्म्स, टाउन प्लानिंग स्कीम, लैंड पूली वगएरा कर सके दूसरा ब्रेकाउट सेशन अर्बर इंफ्रास्ट्रक्ट्चर डेवल्लप्मेंट फंड, मिनिस्मल बॉंड्स, प्रॉपर्टी टैक्स रिफॉर्म और यूजर चार्जिस पे है तीसरा ब्रेकाउट सेशन मैन होल टू मशीन होल जो पूरा मेकेनाईजेशन की ड्राइव आपने लॉंच करवाई है उस पे है सर और चौथा ब्रेकाउट सेशन वेस्टू वेल्थ जिसमें 500 गोबर्दन प्लांट और जिसमें से 75 प्लांट शहरों में लगेंगे उस पे है सर ये आज की वेबिनार हाउसिंग और अर्बन अफियर्स मंत्राले लीड लेके एन्वाइमेंट मिनिस्ट्री के साथ को लीड में सोशल जस्टिस मंत्राले, फर्टिलाइजर, ड्रिंकिंग वाटर और सैनिटेशन और इपार्टमेंट और फानेशल सर्विसिस के साथ मिलके आयजन कर रहा है इस वेबिनार में सभी राज्यों से हमारे साथ जनप्रतिनिदी, वार्ड काउंसलर्स, मेर, मुनिस्पल चेर परसंस, मुनिस्पालिटी के आफिसर्स, एकेडेमिक इंस्ट्यूशन्स, इंडस्ट्री, स्टार्ट अप्स और सबसे रहादा सफाई मित्र हमारे साथ मंत्रित करता हूँ आज़ादी के बाद हमारे देश में इक्का दुक्का ही प्लांट सिटी बने, आज़ादी के 75 वर्षों में देश में 75 नए और बड़े प्लांट सिटी बने होते, तो आज भारत की तस्वीर कुछ और ही होती लेकिन अब 21 सदी में जिस तरह भारत तेजगती से विकास कर रहा है, आने वाले समय में अनेको नए शहर ये भारत की अनिवारियता होने वाली है ऐसे में भारत में अर्बन डेवलप्मेंट के दो प्रमुक पक्ष हैं नए शहरों का विकास और पुराने शहरों में पुरानी व्यवस्ताओं का आधुनी करांग इसी विजन को सामने रखते हुए हमारी सरकार ने हर बजेट में अर्बन डेवलप्मेंट को बहुत महत्वत दिया है इस बजेट में अर्बन प्लानिंग के मानकों के लिए पंद्रा हजार करोड रुपिय का इंसेंटिव भी तै किया गया है मुझे विश्वास है इससे देश में प्लान और व्यवस्तित शहरी करण की नई शुरुवात होगी इससे गती मिलेगी साथियों आप सभी एक्सपर्ट जानते हैं कि अर्बन डेवलप्मेंट में अर्बन प्लानिंग और अर्बन गवननस दोनों की बहुत बड़ी भूमिका होती है शहरों की खराब प्लानिंग या प्लान बनने के बाद उसकी सही इंप्लिमेंट न होना हमारी विकास यात्रा के सामने बड़ी चुनोतियां पैदा कर सकता है अर्बन प्लानिंग के तहट आने वाली स्पेशल प्लानी हो ट्रांस्पोर्ट प्लानी हो अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर प्लानी हो बॉटर मेनेजमेंट हो इन सभी एरियाद में बहुत फोकस वे में काम करना जरूरी है इस वेबिनार के अलग-अलग सेशन्थ में आप तीन सवालों पर जरूर फोकस करें पहला राज्यों में अर्बन प्लानिंग इकोसिस्टिम को कैसे स्ट्रेंदन किया जाए दूसरा प्राइवेट सेक्टर में उपलब्द एक्स्पर्टाइज का अर्बन प्लानिंग में कैसे सही इस्तिमाल हो तीसरा ऐसे सेंटर ओफ एक्सलेंसी कैसे डेवलुप किये जाए जो अर्बन प्लानिंग को एक नए लेवल पर लेकल जाए सभी राज्य सरकारों को और अर्बन लोकल बोडिस को एक बात हमेशा याद रखनी होगी बेदेश को विक्सित बनाने में तब ही अपना योगदान में पाएगे जब वो प्लान अर्बन इरियात को तयार करेंगे हमें ये बात की बड़ी भात ही समझनी होगी कि अमरित कान में अर्बन प्लानिंग ही हमारे शहरों का भाग्य निरधारित करेंगी और भारत के वैल प्लान शहर ही भारत के भाग्य को निर्धारित करेंगे जब प्लानिंग बहतर होगी तभी हमारे शहर क्लाइमेट रेजिलियन और वाटर सिक्यर भी बनेंगे साथियों इस वेबिनार में अर्बन प्लानिंग और अर्बन गवर्नस के जो एक्सपर्स है उनसे मेरा एक विशेश आग्रह है आपको जादा से जादा इनोवेटिव आइडियाज के बारे में सोचना चाहिए जी आई एस बेज मास्टर प्लानिंग हो अलग-अलग तरह के प्लानिंग टूल्स का विकास हो एफिशन हुमन डिसोर्सी हो कैपेसिटी बिल्निंग हो हर एरिया में आपकी बड़ी भूमिका हो सकती है आज अर्बन लोकल बोडिज को आपके एक्सपर्टाइज की बहुत जरूरत है और यही जरूरत आपके लिए अनेक आउसर पैदा करने वाली है साथियों, शहरों के विकास का एक इंपोर्टन पीलर होता है ट्रांस्पोर्ट प्लानिंग हमारे शहरों की मोबिलिटी अनिंट्रप्लेड होनी चाहिए 2014 से पहले देश में मेट्रो कनेक्टिविटी की क्या स्तीती थी आप अच्छी तरह जानते हैं, हमारी सरकार ने कई शहरों में मेट्रो रेल पर काम किया है आज हम मेट्रो नेट्वर्क के मामले में कई देशों से आगे निकल चुके हैं अब जरूरत है इस नेट्वर्क को मजबूत करने की और फास्ट और लास्ट माइल कनेक्टिविटी उपलब्द कराने के और इसके लिए जरूरी है एफिशन ट्रांस्पोर्ट प्रानिंग के सहरों में सडकों का चौरिय करन हो, ग्रीन मोबिलिटी हो, एलिवेटेड रोड्स हो, जंक्षन इंप्रूमेंट हो को इन सभी कंपोनेंट्स को ट्रांस्पोर्ट प्रानिंग का हिस्सा बना नहीं होगा, साथियों, आज भारत सर्कुलर एकोनामी को अर्बन डेवलप्मेंट का बड़ा आधार बना रहा है, हमारे देश में हर दिन हजारों टर्न मिनिस्पल वेस्ट पैदा होता है, इसमें बैटरी वेस्ट, एलेक्ट्रिकल वेस्ट, आटोमोबाइल वेस्ट और टायर जैसी चीजों से लेकर कंपोज बनाने तक की चीजे होती हैं, 2014 में जहां देश में केवल 14-15 प्रतिशत वेस्ट प्रोसेस होती थी, वहीं आज 75% वेस्ट प्रोसेस हो रहा है, अगर ये पहले ही हो गया होता, तो हमारे शहरों के किनारे कूडे के पहड़ों से ना बरे होते हैं, आज वेस्ट की प्रोसेसिंग करके, इन कूडे के पहड़ों से भी शहरों को मुक्त करने का काम किया जा रहा है, इसमें कई इंडस्ट्रीज के लिए रीसाइकलिंग और सर्कुलरिटी के धेर सारे अवसर है, इस शेत्र में कई स्टार्ट अप्स कापी अच्छा काम भी कर रहे हैं, हमें इन्हें सपोर्ट करने के जरूत है, इंडस्ट्री को वेस्ट मैनेजमेंट के पूरे पोटेंशल को इस्तमाल करना चाहिए, हमने अमरत योजना की सब्रता के बार, शेहरों में पीने के साब पानी के लिए अमरूट 2.0 उसको लॉंच किया था, इस योजना के साथ अब हमें पानी और सिवेज के ट्रेडिस्ट्रल मॉडल से के आगे की प्लानी करनी ही होगी, आज कुछ शेहरों में यूज्ड वाटर का ट्रिट्मेंट करके उसे इंडिस्ट्रिल यूज के लिए भेजा जा रहा है। वेस्ट मेनेजमेंट के इस शेत्र में भी प्राइवेट सेक्टर के लिए अपार संभावनाय बन रही है। साथियों हमारे नए शहर कच्रा मुक्त होने चाहिए, वाटर सिक्योर होने चाहिए और क्लाइमेट रेजिलियन्ट होने चाहिए। इसके लिए हमें टियर टू और टियर थी शहरों में अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर और प्लानिंग में निवेश बढ़ाना होगा। आर्किटेक्चर हो, जीरो डिस्चार्ज मोडल हो, एनरजी की नेट पोजिलिविटी हो, जमीन के इस्तेमाल में एफिशंसी हो, ट्रांजीट कोरिडोर्स हो या पबलिक सेवाओं में AI का इस्तेमाल हो। आज समय है कि हम अमारी फ्यूचर सिटीज के लिए नरी परिभाशा पताए करे, नए परामिटर सेट करे, हमें ये देखना होगा कि अर्बन प्लानिंग में बच्चों का ध्यान रखा जा रहा है या नहीं। बच्चों के खेलने कुदने की जगों से लेकर साइकल तक चलाने के लिए उनके पास अब परियाप जग़ है ही नहीं। अर्बन प्लानिंग में हमें इसका भी ध्यान रखना हो। साथियों शहरों के विकास के समय इस बात का भी धान रखा जाना आवशक है कि इसमें शहरी लोगों के विकास के भी समभावनाय समाईत हो। यानि हम जो योजनाएं बना रहे हैं नीतिया बना रहे हैं वो शहरों के लोगों के जीवन तो आसान बनाएं उनके खुद के विकास में भी मदद करें इस साल के बजेट में PM आवास योजना के लिए करीब करीब 80,000 करोड रुपिये खर्च करने का कमिट्मेंट किया गया है जब भी कोई घर बनता है तो उसके साथ सिमेंट, स्टील, पैंट, फरनीचर जैसे कई उद्योगों के व्योसायों की गती मिलती है आप कल्पना कर सकते हैं इससे कितने उद्योगों को कितना बड़ा बुस मिलेगा आज शहरी विकास के खेत्र में फिचरिस्टिक टेक्नलोजी की भूब का बहुत बढ़ गई है हमारे स्टार्ट अप्स को, इंडिस्ट्री को, इस दिशा में सोचने और तेजी से काम करने की आवशक्ता है जो संभावनाएं मोजूद है, हमें उनका भी लाब लेना है और नए संभावनाओं को जन्म भी देना है सस्टेनेबल हाउस टेक्नलोजी से लेकर के सस्टेनेबल सुटीज तक हमें नए सॉलूशन्स खोजने हैं साथियो मैं आशा करता हूँ कि आप सब इन विशयों पर इसके सिवाई भी बहुत सारे विशयों हो सकते हैं गंबीर विचार भी मस्क करेंगे, इस विचार को आगे बढ़ाएंगे, संभावनाओं को साकार करने का पर्फेक रोड मैप रास्ता बताएंगे इसी भावना के साथ आप सभी को एक बार फिर बहुत बहुत शुक्रामना हैं, बहुत बहुत धन्यवाद